Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, आप देख रहे हैं Khushi boutique. आज मैं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग video लेके आई हूँ जिसमें हम करेंगे magji वाले लहंगे की कटिंग। तो मेरे पास ये चार मीटर कपड़ा है, इसमें हम magji वाले लहंगे की कटिंग करेंगे। Video स्टार्ट करती हूँ, उससे पहले कर दीजिए एक लाइक और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि मैं जो भी video अपलोड करूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये मेरे पास चार मीटर कपड़ा है, ये आप देख सकते हैं कि इस कपड़े की चार तह है, एक एक मीटर की, तो ये चार मीटर कपड़ा है। इस तरह से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे डबल तह में, ऐसे। मैंने पूरे चार मीटर कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिया है। अब मैं इसमें जैसे पचास इंच कपड़े पे निशान लगा लेती हूँ magji लगाने के लिए। सवा मीटर पे मैं ये निशान लगा लेती हूँ यहाँ पे। यहाँ से हम कटिंग नहीं करेंगे, यहाँ से मैंने निशान लगाया है। अब मैं लहंगे की लंबाई आपको बता देती हूँ कि लहंगे की लंबाई हमें तीस इंच रेडी रखनी है, तो इसमें मैं जैसे magji लगाऊंगी तो इसमें दो इंच कम कटिंग करूँगी। जैसे हमें तीस इंच का लहंगा रखना है तो मैं इसमें अट्ठाईस इंच की लंबाई ले रही हूँ लहंगे की। अगर आप इसमें ऊपर की साइड बेल्ट लगाते हैं जिसे चीन बोलते हैं तो इसमें आप एक इंच और कम ले लीजिए। यहाँ पे मैं अट्ठाईस इंच की लंबाई ले रही हूँ लहंगे की। यहाँ पे अट्ठाईस इंच लंबाई हो जाती है तो इसको मैं इस तरीके से पलट लेती हूँ। यहाँ जो हमने निशान लगाया था सवा मीटर पे, यहाँ तक यहाँ पे ये निशान है, तो इस निशान से हम इसको दोबारा से पलट लेते हैं। और एक बार और देखते हैं, यहाँ पे ये लंबाई पूरी नहीं हो रही है, तो मैं इसमें ये तीन ही पार्ट निकालूंगी लहंगे के। तो इस साइड से हम लहंगे के पार्ट निकालेंगे। यहाँ से मैं अट्ठाईस इंच का पार्ट निकाल लेती हूँ, इसको दोबारा से पलट लेंगे। और एक बार और पलट लेते हैं। यहाँ से मैंने इस कपड़े को तीन तह में पलट लिया है। अब मैं इसको यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ।
यहाँ से भी इसको अलग कर लेते हैं और यहाँ से भी इसको अलग कर लेते हैं। इस कपड़े में मैंने तीन लंबाई कटिंग कर ली है लहंगे की। अब हम बचे हुए कपड़े को इस तरीके से पलट लेंगे ऐसे। यहाँ पे ये जो कोना है कपड़े का, इस कोने को हम इस तरीके से मोड़ेंगे और इसको ऐसे पलट लेंगे। इसको हम इस तरीके से तिकोने में पलट लेंगे और इसको हम इस तरीके से सीधा करके रख लेंगे। यहाँ से इसको कोने से मोड़ लिया है मैंने। इसमें हम साढ़े तीन इंच की मगजी निकालेंगे। तो यहाँ पे हम चार इंच का निशान लगाएंगे। यहाँ पे हम चार चार इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से मैंने यहाँ पे चार चार इंच पे निशान लगा लिया है। इस निशान को हम सीधा कर लेंगे और यहाँ से कटिंग करेंगे। ऐसे हमने इसको कटिंग कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कि ये मगजी रेब में कटी है इस तरीके से। अब हम इस कपड़े को दोबारा से सीधा करेंगे और इसके ऊपर इस मगजी को खोल के रखेंगे। इसको तो हमने डबल करके रख कटिंग किया है चार इंच पे, और इसको जैसे यहाँ से ये खुला है इस कारण से हम इसको खोल लेंगे और यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से। बचे हुए कपड़े में ये जहाँ तक भी आती है वहीं तक इसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे और इसको यहाँ से कटिंग कर लेंगे जहाँ तक ये कपड़ा रखा हुआ है। हमें इसमें दोबारा से निशान नहीं लगाना पड़ेगा। इस तरीके से हमने कटिंग कर लिया है। अब हम इनको ऐसे मोड़ेंगे, इन सारे टुकड़ों को हम ऐसे मोड़ेंगे तो ये मगजी चार इंच की रेडी हो जाएगी इस तरीके से। इनको हम साइड में रख देते हैं। यहाँ से हम एक अट्ठाईस इंच का पार्ट और निकाल लेते हैं। ये आधा पार्ट हो जाएगा।
और यहाँ से भी इसको सीधा कटिंग कर लेंगे। ये एक पार्ट और निकल गया है। ये जो हमने तीन पार्ट कटिंग किए हैं, इसमें ये आधा पार्ट और जुड़ गया है, ये साढ़े तीन पार्ट हो गए हैं। और इस थोड़े से बचे हुए कपड़े में हम दोबारा से मगजी निकाल लेंगे। जैसे ये वाला कपड़ा है, इसके चार कोने हैं, तो एक कोने से हम इस तरीके से पकड़ेंगे और दूसरे कोने को उठा के ऐसे मिलाएंगे। इस तरीके से हम इसको मोड़ेंगे मगजी वाले कपड़े को। और यहाँ से हमें मगजी निकालनी है मुड़े हुए कपड़े से। यहाँ से मैं आपको डेढ़ इंच की मगजी निकाल के दिखाती हूँ। मगजी आपको निकालनी है साढ़े तीन या चार इंच की। अगर आपको मोटी मगजी रखनी है तो आप साढ़े चार या पाँच इंच की मगजी भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं ये आपको अखबार पे बता रही हूँ, इसीलिए मैं इसमें डेढ़ इंच की मगजी निकाल रही हूँ। यहाँ से डेढ़ इंच का निशान लगाना है इस तरीके से, और यहाँ से भी डेढ़ इंच का, ऐसे हम डेढ़ डेढ़ इंच का निशान पूरे कपड़े में लगा लेंगे इस तरीके से। इस मुड़ी हुई साइड से हमें निशान लगाना है मगजी के लिए। यहाँ पे ये मुड़ी हुई साइड है, इस निशान को हम ऐसे सीधा करेंगे। इस कपड़े को हम निकाल लेंगे। ये तो पहली magji ki cutting है। एक मगजी तो मैंने निकाल ली है, ये रेब में निकली है। इसमें आप लाइनें देख सकते हैं कि ये रेब में कटी है। तो इस तरीके से हम बाकी के बचे हुए कपड़े में से मगजी निकालेंगे। तो आप सोच रहे होंगे कि ये तो मुड़ा हुआ नहीं है, इसमें से हम कैसे निकालेंगे। तो हम इस मगजी को सीधा करेंगे ऐसे और इसके ऊपर यहाँ पे रख लेंगे। इस पे आप ऐसे रख लीजिए और यहाँ पे निशान लगाइए। तो दूसरी मगजी निकल गई। यहाँ से भी कटिंग कर लेते हैं इस तरीके से। ये दो मगजी निकल गई है, इसको भी हम ऐसे मोड़ लेंगे लगाते टाइम ऐसे। और बाकी के बचे हुए कपड़े में भी हम एक और मगजी निकाल लेंगे ऐसे। निशान लगाइए और यहाँ से कटिंग कर दीजिए।
जैसे अखबार में एक छोटी magji निकली है, इसी तरीके से कपड़े में भी निकलेगी और ये एक कोना बच जाएगा। तो ये तो magji ki cutting हो गई। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये इस तरीके से जुड़ेगी, जैसे ऐसे ये इस तरीके से जुड़ेगी, सारी magji इक्वल हो जाएगी। ऐसे आप जोड़ते जाइए, ऐसे ऐसे आप सारी मगजियों को जोड़ लीजिए और एक लंबी पट्टी बना लीजिए और उसका हम गोला बनाएंगे। तो इसकी स्टिचिंग मैं आपको अगले video में बताऊंगी। सेम इसी तरीके से हमें इस कपड़े में magji निकालनी है। तो ये मैंने निकाल ली है, मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने इसी तरीके से ये magji निकाली है। एक छोटा पार्ट है, ये मैंने साढ़े चार इंच की magji निकाली है इस तरीके से। इनको आप सारे पार्ट को अलग-अलग से जोड़ लीजिए और फिर इसको डबल कर लीजिए। तो ये magji मैं आपको जोड़ के और लहंगे में अटैच कैसा करना है अगली video में बताऊंगी। तो इस तरीके से आप भी अपने लहंगे की magji cutting कर लीजिए। video पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में।